कोरोना वायरस के मामले दिन ब दिन काफ़ी बढ़ रहे हैं। भारत की बात करें तो यहाँ कोरोना के रोज़ाना हज़ार के करीब मामले सामने आ रहे हैं। ऐसे में देश भर में लॉकडाउन में मिली छूट कोरोना के खतरे को और भी ज़्यादा बढ़ा सकती है। ऐसे में कई स्टडी का मानना है कि देश को दोबारा लॉकडाउन किया जा सकता है। स्टडी के मुताबिक भारत उन पंद्रह देशों में से है जहां लॉकडाउन में दी जा रही ढील के चलते कोरोना का संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है। इससे दोबारा लॉकडाउन लगाने जैसी स्थिति पैदा हो सकती है। दरअसल नोमुरा रिसर्च फर्म ने अपने एनालिसिस में इस बात को माना है कि भारत में कोरोना का खतरा ज़्यादा बढ़ रहा है। ऐसे में यहाँ फिर से लॉकडाउन लगाया जा सकता है। स्टडी में बताया गया कि सत्रह देश ऐसे हैं जहां अर्थव्यवस्था को दोबारा शुरू करने की प्रक्रिया सही रास्ते पर है और वहां कोरोना के दूसरे चरण यानी कि कोई संकेत नहीं दिख रहे हैं, जबकि तेरह देशों में कोरोना के दोबारा लौटने की आशंका लग रही है और पंद्रह देश ऐसे हैं जहां दूसरा चरण आने की पूरी आशंका है। इस स्टडी में बताया गया कि कई देशों में कोरोना कर्व फ्लैट नहीं हो रहा और रोज नए मामले बड़ी संख्या में आ रहे हैं। ऐसे में लोगों के भीतर भय बना हुआ है और लोगों की आवाजाही बहुत कम हो रही है। गंभीर हालातों में कुछ जगहों पर फिर से लॉकडाउन लगाया जा सकता है। स्टडी में 45 देशों को शामिल किया गया है, जिसमें तीन समूह बनाए गए हैं। इसमें पहला है सही रास्ते पर, दूसरा है चेतावनी और तीसरा है डेंजर जोन, जिनमें भारत डेंजर जोन में है। बताया जा रहा है कि भारत के साथ इंडोनेशिया, चिली और पाकिस्तान, स्वीडन, सिंगापुर, दक्षिण अफ्रीका और कनाडा जैसे देश भी इसी जोन में शामिल है। वहीं जिन देशों में परिस्थिति बेहतर बताई जा रही है उनमें फ्रांस, इटली और दक्षिण कोरिया शामिल है, जबकि अमेरिका और ब्रिटेन जैसे देश चेतावनी यानी वार्निंग साइन की श्रेणी में शामिल किए गए हैं। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.